महिला वित्त मंत्री दिया कुमारी द्वारा कल प्रदेश का पहला पूर्ण बजट पेश किया गया। समाज के अलग अलग तबके से इस बजट को लेकर अलग अलग राय सामने आ रही है। किसी ने इस बजट को 10 में से 10 नंबर दिए हैं, किसी ने 9, किसी ने 8। तो जाहिर सी बात है, अगर हम प्रदेश के विपक्ष की अगर हम बात करें तो प्रदेश का विपक्ष तो इस बजट को नाकाफ़ी बता रहा है। खैर, बात करें अगर हम अल्पसंख्यक समुदाय की कि उनको ये बजट कैसा लगा, तो अल्पसंख्यक समुदाय से आने वाले हुसैन खान साहब हमारे साथ में मौजूद हैं। भाई साहब, एक जनरल अगर हम बात करें और अल्पसंख्यक समुदाय के लिए वैसे तो अलग से तो इस बजट में कुछ नहीं है, लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए तो किस प्रकार से आप इसे देखते हैं?
देखें, सरकार ने लगातार बच्चों को प्रोत्साहित किया है उनका अध्ययन अच्छा हो और कोई बिना शिक्षा ना रहे, कोई शिक्षा के बिना वंचित ना रहे और कोई इसलिए बिना शिक्षा के वंचित ना रहे कि उसकी आर्थिक स्थिति कमज़ोर है। सरकार ने पढ़ाई के लिए अलग अलग योजनाएँ प्रारंभ की है और ये देखो ना, अगर कोई अच्छे नंबर लाएगा तो उनको टेबलेट भी वितरण किए जाएँगे। तो निश्चित रूप से बच्चे अच्छा इनकरेज होते हैं, वो अच्छा प्रोत्साहित करते हैं, अच्छे घर पर भी पढ़ते हैं और निश्चित रूप से उनके दिमाग में एक रहती है कि अब के बार मेरे को टेबलेट ज़रूर स्कूल से लेकर के आनी है। और मैं ये कहता हूँ कि ये बजट ऐसा है, ये सर्वव्यापी बजट है, ये किसी धर्म विशेष, किसी जाति विशेष, किसी क्षेत्र विशेष, इस तरीके से इस बजट को हम नहीं देख सकते। ये पूरे राजस्थान के लिए सर्वव्यापी बजट है और इसके अंदर में अल्पसंख्यक समाज के लिए बहुत कुछ है, गरीब तबके के लिए बहुत अच्छा है, उद्योगपतियों के लिए बहुत अच्छा है, इसके लिए पर्यटन क्षेत्र से जुड़े हुए लोगों के लिए बहुत अच्छा है। और वो ही नहीं है, महिलाओं के लिए बजट सर्वव्यापी है और लखपति महिलाएं आने वाले दिनों में आप देखेंगे गली गली मोहल्ले मोहल्ले में लखपति महिलाएं मिलेगी, हमारी बहनें हमारी माताएं हैं, उनको प्रोत्साहित करने वाला बजट है। मैं ये कहता हूँ ये ऐसा बजट जो पिछले अनेक सालों से नहीं देखा गया और ऐसा बजट जो किसी भी क्षेत्र को इसको अछूता नहीं रखा। हम ये कहते हैं कि आने वाले दिनों में इस बजट के कारण इस देश के प्रत्येक क्षेत्र में सर्वांगीण विकास होगा और कोई इससे अछूता नहीं रहेगा।
बिल्कुल भाई साहब, इंडस्ट्री की अगर हम बात करें, अक्सर देखा गया है जो सरकारें होती है वो जाते जाते वो इन्वेस्ट समिट टाइप के कुछ आयोजन करती हैं, लेकिन इस बजट में कहा गया है कि अब समय समय पे पूरे पाँच साल हम देखेंगे कि राजस्थान में इन्वेस्टमेंट कैसा है। तो इंडस्ट्री की अगर हम बात करें तो इंडस्ट्री के लिए इस बजट को आप कैसे देखते हैं?
देखें, आज तक के इतिहास में ये जो बजट आया है ये पर्यटन सेक्टर के लिए सबसे बेस्ट बजट रहा। पाँच हजार करोड़ इन्वेस्टमेंट होगा और वो ग्रामीण क्षेत्र के अंदर पर्यटन सेक्टर को बढ़ाने के लिए जो धार्मिक स्थल है, जो पर्यटक स्थल है, उनके विकास के लिए जो पेनोरमा पेनोरमा बने हैं वीर योद्धाओं के और देवी देवताओं के, उनके विकास के लिए और नए पेनोरमाओं का विकास के लिए। और वो ही नहीं है, इस राजस्थान के अंदर में मैरिज डेस्टिनेशन को प्रमोट करने के लिए, यानी पूरे भारतवर्ष के ही नहीं पूरे विश्व के लोग राजस्थान आए और यहाँ पर अपनी शादियाँ आयोजित करें। और जब शादी कोई आयोजित करता है तो वो करोड़ों की तादाद में पैसा खर्च करता है, कहीं कंजूसी नहीं करता, लाखों की तादाद में रोजगार के अवसर उपलब्ध होते हैं। और राजस्थान सरकार ने इसके साथ-साथ पर्यटन बोर्ड का गठन का एक बड़ी शानदार घोषणा की है। पिछले टाइम जब अ, हमारे साथ में माननीय मुख्यमंत्री जी ने अ, सुझाव मांगे तो हमने एक महत्वपूर्ण मांग रखी कि पर्यटन बोर्ड की स्थापना राजस्थान में हो और उन्होंने घोषणा कर दी। हम आभार व्यक्त करते हैं माननीय मुख्यमंत्री जी का और माननीय दिया कुमारी जी का कि उन्होंने हमारी मांग रख, मांग का आदर किया और मांग को समझा कि अगर पर्यटन बोर्ड की स्थापना होगी तो सरकार और पर्यटन सेक्टर से जुड़े हुए लोग हैं, उनके बीच में एक कड़ी का काम पर्यटन बोर्ड करेगा और जो नीचे स्तर पर पर्यटन को किस तरीके से छलांग लगाने के लिए काम किया जाए उस स्तर पर काम होगा। और मैं ये कहता हूँ कि राजस्थान को हमने कहा कि संभाग वाइज बांट करके अलग अलग पर्यटन सर्किट बनाएं आप, जैसे कोटा संभाग है, उदयपुर संभाग है, जोधपुर संभाग है, जयपुर संभाग है और शेखावाटी संभाग है, इनको अलग अलग सर्किट में बांट करके इसका विकास किया जाए। और पर्यटन हमारा जो इतना प्रचुर मात्रा में है राजस्थान के अंदर में कि पूरे भारतवर्ष के 36 राज्यों में अगर पर्यटन सेक्टर की बात करें तो सबसे ज़्यादा दर्शनीय स्थान अगर है तो वो राजस्थान में है। लेकिन उनका प्रचार प्रसार उचित मात्रा में नहीं हुआ था, उनका अच्छे से ध्यान नहीं रखा गया था। माननीय भजनलाल जी की सरकार ने इस ओर ध्यान दिया है और मैं यह कहता हूँ कि अब नई पर्यटन नीति भी आने वाली है। जो कुछ विषय ऐसे थे जो हम जिनकी मांग कर रहे थे, आने वाली पर्यटन नीति के अंदर उन विषयों को सम्मिलित किया जाएगा। निश्चित रूप से आने वाले दिनों के अंदर में आज हम ये मान के चलते हैं कि करीब करीब 50 लाख लोग पर्यटन सेक्टर में रोजगार के अवसर उनको उपलब्ध हो रहे हैं और आने वाले दिनों में ये जो है आंकड़ा 1 करोड़ तक पहुंचेगा। निश्चित रूप से जब पर्यटन सेक्टर में बढ़ोतरी होगी, पर्यटन, पर्यटक आएंगे तो निश्चित रूप से रोजगार के अवसर भी मिलेंगे और राजस्थान की जीडीपी में भी एक बड़ा योगदान इसका होगा।
ये थे हमारे साथ हुसैन खान जी। इनका साफ तौर पर कहना है कि इस बजट में लगभग लगभग हर समुदाय को जोड़ा गया है, समाहित किया गया है और विशेष तौर पर बच्चों के लिए इन्होंने कहा कि बच्चों के शिक्षा, स्वास्थ्य और सुरक्षा के जो अवसर इस बजट में दिए गए हैं, यानी कि किसी भी बच्चे का, भले ही वो गरीब परिवार से हो या किसी भी परिवार से हो, किसी समुदाय से हो, हर बच्चे के सर्वांगीण विकास का ध्यान इस बजट में रखा गया है। और इंडस्ट्री की अगर हम बात करें तो पर्यटन उद्योग का दर्जा जिसे पिछली सरकार ने दिया था, उसे देखते हुए पर्यटन इंडस्ट्री के अंदर इस बजट में काफ़ी कुछ चीज़ें इसमें दी गई हैं। वेडिंग डेस्टिनेशन राजस्थान को बनाया जाएगा आगे आने वाले समय में। और टूरिज़्म इंडस्ट्री की बात करें, होटल इंडस्ट्री की बात करें, तमाम अन्य इंडस्ट्रीज़ की बात करें तो कुछ ना कुछ इस बजट में सबको दिया गया है, यानी कह सकते हैं सबका ध्यान रखा गया है। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।